Hello all and welcome back again to modern history series. Modern history की सीरीज़ में हम लोग डिस्कशन कर रहे थे इंडियन Independence Struggle की, और लास्ट क्लास में हम लोगों ने कांग्रेस रिलेटेड चीज़ें किया था और सोशियो रिलीजियस मूवमेंट वगैरह के बारे में किया हुआ था। 1857 की वॉर हमारी बची है तो उसको भी हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, सो don't worry. फ़िलहाल हम लोग देखने वाले हैं इस सेशन में जितने भी एक्सट्रीमिस्ट या फिर कह लीजिए जितने भी क्रांतिकारी रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट वगैरह हुए थे उनके बारे में हम लोग बातें करेंगे और देखेंगे कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। ये टॉपिक ऐसा है जहाँ पर लोगों को बहुत ज़्यादा डाउट रहता है और काफ़ी कुछ चीज़ें क्लियर भी नहीं होती हैं, तो हम लोग कोशिश करेंगे जितना भी रेलेवेंट पार्ट है हमारे इस एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही पढ़ेंगे और डिस्कशन करेंगे जो भी छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं और उनको एक क्लैरिटी में लेकर के आएंगे कि आखिर में क्या सीन है इस पूरे के पूरे टॉपिक का। तो देखिए, अगर इस पूरे टॉपिक के बारे में अगर बात किया जाए, so this is revolutionary movements. अब ये रिवॉल्यूशनरी जो मूवमेंट्स हुए थे वो हर जगहों पर अलग-अलग तरीके से हुए थे। अब यहाँ पर जो मेनली इलाके हैं वो चार इलाके मेनली हैं। तो अगर चार इलाकों को देखा जाए और चार इलाकों के बाद में अल्टीमेटली हम लोग बात करेंगे जो फॉरेन में भी रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट्स हुए थे और हुए थे तो क्यों हुए थे और कैसे हुए थे, ठीक है। फिलहाल हम लोग बात कर रहे हैं डोमेस्टिक वाले जो इंडिया में हुए थे। So this is domestic movements. अब यहाँ पर अगर देखा जाए सो we have four areas. एक एरिया है जो है आपका बंगाल, जो कि अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट इलाका था इंडियन Independence Struggle के दौरान में। दूसरा इलाका है जो है यूपी। यूपी का मतलब हो गया आज के टाइम में उत्तर प्रदेश, लेकिन उस समय क्या था, this was United province. उस समय ये यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था। इनफैक्ट जो एमपी मध्य प्रदेश है उस समय मध्य प्रांत के नाम से जाना जाता था, मिडिल प्रोविंस के नाम से जाना जाता था। इसके अलावा आपका नेक्स्ट इलाका है that is Maharashtra. Maharashtra के बाद अल्टीमेटली आ जाएंगे हम लोग पंजाब के इलाके में। हालांकि पंजाब में बहुत ज़्यादा कोई Revolutionary Activities नहीं हुई थी, बट स्टिल जो भी रिलेवेंट हमारे लिए उन सबको हम लोग डिस्कस करेंगे इस पूरे सेशन में। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं जरा बंगाल के बारे में। बंगाल के बारे में अगर देखा जाए, so let us change the colour. देखिए बंगाल के बारे में अगर देखा जाए तो शुरुआत होती है 1871 से। देखिए यहाँ पर ईयर इंपॉर्टेंट है आपके लिए, याद रखना। 1871 से शुरुआत होती है। 1871 में क्या होता है कि यहाँ पर वहाबी मूवमेंट हो रहा था। तो this is Wahhabi movement. तो जो भी वहाबी मूवमेंट के लोग थे, वहाबी मूवमेंट वाले लोग थे, इन्होंने क्या किया था 1871 में यहाँ का जो चीफ जस्टिस था, जो चीफ जस्टिस था उसका नाम था नॉर्मन। नॉर्मन को इन लोगों ने मार दिया था। इसी तरीके से जो 1872 में जो वायसराय था that is मायो, मायो को भी मार दिया गया था। तो इन दोनों लोगों का मर्डर कर दिया गया था 1871 1872 के दौरान में।
यहीं से इस पूरे के पूरे रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट की शुरुआत होती है। इस पूरे रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट के दौरान में एक संस्था बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है जिसका नाम है अनुशीलन समिति। अनुशीलन समिति, ये जो अनुशीलन समिति है, शुरुआत में जब इसकी स्टार्ट की गई थी तो ऐसा नहीं सोचा गया था कि ये बहुत ज़्यादा जो है नेम फेम कमाएगा, लेकिन अल्टीमेटली ये जो यंगस्टर्स हैं उनके बीच में बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गई और बहुत ही ज़्यादा इसमें पार्टिसिपेशन लोगों का होना शुरू हो गया था। जब शुरुआत की गई थी तो इसका नाम रखा गया था इंडियन अनुशीलन समिति। This was Indian Anushilan, ठीक है, इंडियन अनुशीलन समिति रखी गई थी। लेकिन आगे जा करके एक साहब थे जिनका नाम था Pramath Kumar, this is Pramath. Pramath Kumar ने इस इंडियन अनुशीलन समिति का नाम बदल करके अनुशीलन समिति सिंपली रख दिया था। तो अनुशीलन समिति ये बन गई। अब अब ये अनुशीलन समिति शुरुआत में जो बनाई गई थी वो कलकत्ता में बनाई गई थी, लेकिन धीरे धीरे इसके बहुत सारे ब्रांचेज हो गए थे। इनफैक्ट जो ब्रांचेज हुए थे उसका अगर नाम बात किया जाए तो देखिए, एक थी जो मिदनापुर में थी। तो मिदनापुर में जो स्टार्ट की गई थी वो शुरू की गई थी ज्ञानेंद्र नाथ बसु के द्वारा। सो this is Gyanendra Nath, ठीक है, ज्ञानेंद्र नाथ बसु के द्वारा स्टार्ट की गई थी। और दूसरा कलकत्ता में स्टार्ट किया गया था, और कलकत्ता में उस समय स्टार्ट करने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए थे कौन-कौन, एक थे आपके बारिंद्रनाथ, this is Barindranath, ठीक है, जो आपके अरविंद्रनाथ के बेसिकली भाई थे। इसके अलावा Jatindranath, so this is Jatindranath. जो जतीन्द्रनाथ थे इनको बाघा जतीन के नाम से भी जाना जाता है, तो नाम याद रखिएगा बाघा जतीन, ठीक है। इनकी क्या है कि 1915 में एक मतलब दो वॉर हुई थी ब्रिटिशर के साथ में, और यहाँ पर 1915 में इनकी डेथ हो गई थी। तो अनुशीलन समिति की ये पूरी की पूरी शुरुआत होती है। अब इस अनुशीलन समिति की जो हेडक्वार्टर बनाया जाता है वो दो जगहों पर बनाया जाता है। एक बनाया जाता है आपका ढाका में, सो this is Dhaka, और दूसरा बनाया जाता है ऑब्वियसली कलकत्ता में। कलकत्ता और ढाका में बेसिकली इनका हेडक्वार्टर बनाया जाता है। समय के साथ विद द टाइमिंग इसके बहुत सारे ब्रांचेज ओपन हो जाते हैं और मोर देन 500 ब्रांच जो होता है वो पूरे इंडिया में ओपन हो जाते हैं। और बहुत ही ज़्यादा ये एक तरीके से नेम फेम कमा लेती है। नेम फेम कमाने का मतलब ये हो गया कि बहुत सारे लोग इसमें पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिए थे, बहुत सारे लोग यहाँ पर हो गए थे। अब यहाँ पर कई सारे इन लोगों ने जो है घटनाएं, बहुत सारे इवेंट्स हुए थे जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और जो इस अनुशीलन समिति ने किया था। इसमें एक किया गया था बर्रा, this is बर्रा डकैती, ठीक है, तो बर्रा डकैत्स ये किया गया था 1908 में। कौन किया था इसको करने वाले जो थे उनका नाम था पुलिन बिहारी दास।
पुलिन बिहारी दास। नाम केवल इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। याद कैसे रखेंगे? देखिए, बर्रा और पुल, पुल मतलब ब्रिज, ठीक है, तो इस तरीके से याद रख सकते हैं आप। नंबर टू अगर बात किया जाए तो हमारे पास आते हैं नेक्स्ट जो है वो बॉम्ब अटैक होता है। किसके ऊपर होता है? देखिए बहुत सारे बॉम्ब अटैक हुए थे, ठीक है, और इनफैक्ट जब लोग डरे हुए थे, सहमे हुए थे, उस समय ये लोग इस तरीके की रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ कर रहे थे। तो बॉम्ब अटैक किया गया था किसके ऊपर में? ये किया गया था मजिस्ट्रेट, ठीक है, मजिस्ट्रेट किंग्सफोर्ड के ऊपर में, किंग्सफोर्ड। अब ये कहाँ का मजिस्ट्रेट था? ये मजिस्ट्रेट था मुजफ्फरनगर का, मुजफ्फरनगर का, ठीक है। और ये मुजफ्फरनगर कहाँ? बिहार में, ठीक है, बिहार में है, ठीक है। बंगाल प्रेसिडेंसी के अंतर्गत आती थी, बंगाल प्रेसिडेंसी। अच्छा, एक चीज़ बहुत लोगों को डाउट रहता है, वो यहाँ पर क्लियर कर दिया जाए, ठीक है, क्लियर यहाँ पर कर देते हैं। देखिए, जो आपका ये बंगाल प्रेसिडेंसी थी, बंगाल प्रेसिडेंसी, उस समय यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें आती थी? बंगाल प्रेसिडेंसी में चीज़ें आती थी, एक तो आपका खुद जो बंगाल है, बंगाल में आपका ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल ये दोनों आता था, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल ये दोनों आता था। अच्छा, 1905 में, 1905 में बंगाल का डिवीज़न हुआ था, जिसमें ये ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल अलग-अलग हो गया था, ठीक है। इसके अलावा इसमें आती थी क्या, असम, असम का सिलहट इलाका आता था, जिसको कि 1884 में, 1874 में, सॉरी, 1874 में इसे अलग कर दिया गया था। तो ये भी ध्यान रखिएगा, 1874 में अलग कर दिया गया था। दूसरा इलाका इसके अलावा आता था बिहार का इलाका, बिहार और उड़ीसा का इलाका आता था, ठीक है, उड़ीसा का इलाका। अब ये जो बिहार और उड़ीसा है, इसको 1912 में भी डिवाइड कर दिया गया था। तो बंगाल प्रेसिडेंसी में शुरू में बंगाल आता था, असम आता था, बिहार आता था। बंगाल को ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल बनाया गया था 1905 में, और 1911 में वापस से इसे एक कर दिया गया था। असम को 1874 में अलग किया गया था और बिहार और उड़ीसा को अलग किया गया था 1912 में। तो ये ध्यान रखिएगा, ये में भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट और हो सकता है कि आप लोग इसमें कंफ्यूज नहीं हो। तो अब देखिए किंग्सफोर्ड को वापस आते हैं बॉम्ब अटैक पर। बॉम्ब अटैक किया गया था किंग्सफोर्ड के ऊपर में, और ये उस समय बंगाल प्रेसिडेंसी के अंदर बिहार इलाके में मुजफ्फरनगर का ये मजिस्ट्रेट था। कौन-कौन इनमें अटैक कौन किया था? तो दो लोग इंपॉर्टेंट है, एक है प्रफुल्ल चंद्र चाकी, प्रफुल्ल चंद्र, ठीक है, और दूसरा नाम है, क्या नाम है इनका, दूसरा नाम है, अ, दिस, अ, खुदीराम बोस, ठीक है, खुदीराम बोस। नाम तो खैर इन लोगों का सुने होंगे आप। जो प्रफुल्ल चंद्र चाकी, इन्होंने तुरंत ही अपने हाथ से ही सुसाइड कर लिया था, खुद को गोली मार ली थी। और जो खुदीराम बोस है, इनको hang till death, hang till death, इनको फांसी दे दी गई थी, ठीक है। तो ये आपका बॉम्ब कंस्पिरेसी हुई थी मजिस्ट्रेट के खिलाफ में। तीसरी होती है जो नेक्स्ट घटना होती है वो होती है Hardinge bomb case. This is Hardinge bomb case. अब ये इसको हम लोग दिल्ली कंस्पिरेसी के नाम से भी जानते हैं, दिल्ली कंस्पिरेसी। अब देखिए ये थोड़ी सी कहानी लंबी है तो थोड़ा सा समझिएगा यहाँ पर हुआ क्या था। हुआ यहाँ पर यह था कि 1905 में, 1905 में जब बंगाल का पार्टीशन कर दिया गया था, बंगाल का पार्टीशन कर दिया गया था, तो लोग बहुत ज़्यादा जो है इसको लेकर के मतलब रिवोल्ट कर दिए थे। स्वदेशी मूवमेंट वगैरह चलाए गए थे, लोगों ने जो है राखी उत्सव वगैरह बनाया था, तो बहुत सारी चीज़ें कर दी गई थी। तो इसको लेकर के अल्टीमेटली 1911 में यहाँ पर जॉर्ज, जो जॉर्ज फाइव रहते हैं, जॉर्ज फाइव कौन रहते हैं? जॉर्ज फाइव बेसिकली इंग्लैंड के किंग हैं, तो this is king of England. ये आते हैं इंडिया में, ये आते हैं इंडिया में। इंडिया में जब आते हैं तो उन्होंने दो काम किया था। पहला काम इन्होंने किया था कि जो बंगाल है वापस को, इसको वापस से रीस्टैब्लिश कर दिया जाए, जो पहले था वैसा ही कर दिया जाए, यानी कि जो बंगाल का डिवीज़न है उसको वापस से एक कर दिया जाए। दूसरा इन्होंने कहा कि अब जो है कैलकाटा राजधानी नहीं रहेगी, अब राजधानी रहेगी दिल्ली। तो कैपिटल इन लोगों ने शिफ्ट कर दिया था, दिल्ली कर दिया था। अब यहाँ पर सारी तैयारी हो गई थी और इस समय का जो वायसराय था वो था, कौन था बताइए? इस समय वायसराय था हार्डिंग, ठीक है, हार्डिंग था वायसराय। अब यहाँ पर इन लोगों ने ये कहा कि चलो ठीक है, दिल्ली कैपिटल हो गई है, so we should shift our self. तो ये लोग क्या है, शिफ्टिंग का काम चल रहा था। शिफ्टिंग के काम करने में ये लोग जा रहे थे, कैलकाटा से लेकर के दिल्ली जा रहे थे। और ये पूरा का पूरा प्लान अब इसी बीच में जो है बॉम्ब का प्लान किया गया कि चलो ठीक है, जब जाएंगे तो हम लोग एक काम करेंगे, बॉम्ब फोड़ देंगे। तो हार्डिंग के ऊपर में बॉम्ब फेंका जाएगा। तो जब बॉम्ब फेंकने का ये पूरा का पूरा जो प्लान बनाया गया था, वो प्लान बनाया गया था रास बिहारी घोष के द्वारा। रास बिहारी घोष, ठीक है, Ras Bihari Ghosh. This is not Bose, ठीक है, sorry this is Bose not Ghosh, ठीक है, ये बोस है, घोष नहीं है, ध्यान रखिएगा। 1907 में जो कांग्रेस की प्रेसिडेंटशिप किए थे वो रास बिहारी घोष थे, ठीक है, और ये है रास बिहारी बोस, ध्यान रखिएगा ये, ठीक है। तो बॉम्ब का प्लान किया गया था रास बिहारी बोस के द्वारा, और एग्जीक्यूट किसके द्वारा किया गया था? एग्जीक्यूट करने में कई लोग थे, जैसे एक नाम था अवध बिहारी का, तो अवध जी थे। इसके अलावा एक साहब और थे जिनका नाम था अमीर चंद्र, this is अमीर चंद्र, ठीक है। इसके अलावा इन्हीं रास बिहारी बोस के ही साथी लोग थे जिनका नाम था बसंत और मुकुंद, बसंत एंड मुकुंद, तो दो लोग हैं, बसंत एंड मुकुंद। अब ये लोग जो है वो बाद में पकड़े भी गए थे। हुआ क्या था, बॉम्ब अटैक किया गया था और इसमें क्या हुआ था कि हार्डिंग के ऊपर में फेंका गया था, लेकिन हार्डिंग मरा नहीं था, हार्डिंग जो है वो अपने हाथी से नीचे गिर गया था। लेकिन again it was a very very you can say कि टफ स्टैंड, और हार्डिंग को ये बिल्कुल भी अंदाज नहीं था कि ऐसा कोई अटैक हो सकता है। अल्टीमेटली हुआ क्या था कि इन सब लोगों को इम्प्रिजन कर दिया गया था इम्प्रिजन कर दिया गया था। लेकिन तब तक, जब तक ये इम्प्रिजनमेंट हो रही थी, हमारे जो रास बिहारी घोष थे, ये बड़े ही मतलब कह लीजिए कि दूर तक देख सोच लेते थे, काफ़ी प्लान्ड थे। ये तुरंत के तुरंत जो होता है जापान भाग गया, फ्लेड टू जापान। अब इनकी कहानी कब आएगी? अब इनकी कहानी स्टार्ट होगी। अब जरा यहाँ पर रास बिहारी घोष के बारे में भी बात ही कर लेते हैं, सॉरी रास बिहारी बोस के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि ये आप चले गए हैं जापान, तो इनका चैप्टर इंडिया में क्लोज हो जाएगा। तो इंडिया में चैप्टर क्लोज्ड, चैप्टर क्लोज्ड। अब यहाँ पर जापान में जब ये जाते हैं तो यहाँ पर क्या है कि एक जापानीज़ कंपनी में काम करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, और यहीं पर इन्होंने शादी वादी कर ली थी और अल्टीमेटली ये जापानी बन गए थे, ठीक है, और इसीलिए इनफैक्ट बोला जाता है कि ये जापानी दामाद हैं, इस तरीके से कुछ बोला जाता है। अब देखिए रास बिहारी बोस ये रह रहे थे जापान में, सब कुछ ठीक है, लेकिन यहाँ पर इन्होंने इंडियन Independence Struggle में ऐसा नहीं है कि इन्होंने अपना काम ही ख़त्म कर दिया, इन्होंने इंडिपेंड-, इंडियन Independence Struggle का अभी भी काम किया। अंडरग्राउंड एक्टिविटी, अंडरग्राउंड एक्टिविटी, पता नहीं चलता था कि क्या कर रहे हैं। अंडरग्राउंड एक्टिविटी के दौरान में यहाँ पर इन्होंने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग बना लिया, इंडियन इंडिपेंडेंस लीग बना लिया। अब ये जो इंडियन इंडिपेंडेंस लीग है, अल्टीमेटली जब ये कैप्टन मोहन सिंह के साथ में मिलते हैं, हम लोग बात करेंगे आगे, कैप्टन मोहन सिंह के साथ में जब मिलेंगे, इनके पास चालीस हज़ार की आर्मी रहती है। फिर उसके बाद से ये हमारे जो रास बिहारी बोस हैं, इन्होंने अपनी इंडियन इंडिपेंडेंस लीग मिला दी और सुभाष चंद्र बोस इसी टाइम पर आ जाते हैं। बात हो रही है 1943 की, 1943 में सुभाष चंद्र बोस भी आ जाते हैं और उनके पास रहती है मुक्ति वाहिनी सेना। तो मुक्ति वाहिनी सेना, ये तीनों तीनों मिल करके अल्टीमेटली बना देते हैं I N A, that is Azad Hind force, ठीक है, आज़ाद हिंद फोर्स बना ली जाती है, ठीक है। तो एक है रास बिहारी बोस के बारे में हम लोग आगे भी बात करेंगे, सो don't worry. ये एक छोटी सी कहानी यहाँ पर इसलिए बताई गई ताकि आपको एक कंप्लीशन रहे, आइडिया रहे कि आखिर में क्या हम लोग बातें कर रहे हैं। वापस से आते हैं और हम लोग ज़रा देखते हैं दिल्ली कंस्पिरेसी के बारे में। यहाँ पर अटैक हो चुका है, हार्डिंग के ऊपर में बॉम्ब फेंका जा चुका है और जो हमारे अवध बिहारी हैं, अमीर चंद्र हैं, बसंत हैं और जो मुकुंद हैं, इन लोगों को इम्प्रिजन कर दिया गया है। लेकिन खैर अल्टीमेटली लोगों के मन में अब यह थ्रेट आ चुका था, जो जापानीज थे उनके, सॉरी this britisher के जो दिमाग थे उनके ऊपर में एक थ्रेट आ गया था कि ऐसा है अब बहुत सारे अटैक वगैरह हो रहे हैं, सो हमें बहुत केयरफुल रहने की ज़रूरत है। तो ये थी आपकी हार्डिंग बॉम्ब केस के बारे में, दिल्ली कंस्पिरेसी के बारे में, ठीक है। फिर उसके बाद से नेक्स्ट एक और छोटी सी और घटना होती है जिसको बोलते हैं हम लोग अलीपुर कंस्पिरेसी, अलीपुर कंस्पिरेसी, ठीक है। अब ये अलीपुर कंस्पिरेसी क्या चीज़ है? देखिए अलीपुर कंस्पिरेसी में ये हुआ था कि यहाँ पर दो लोग थे, that is Aurobindo, Aurobindo Ghosh और हमारे Barindranath Ghosh, this is Barindra Nath Ghosh. अब हुआ क्या था कि इस कंस्पिरेसी में अल्टीमेटली ये दो लोग पकड़े गए थे और दोनों के ऊपर में ट्रायल चला, दोनों के ऊपर में ट्रायल चला। अब यहाँ पर जो अरबिंदो घोष थे, इनको तो जो हमारे चितरंजन दास थे, इन्होंने क्या है, इनका केस फाइट किया और इनको किसी तरीके से बचा लिया गया। अब देखिए यहाँ पर केस क्या था, कंस्पिरेसी का केस था ब्रिटिशर्स के खिलाफ में कि ब्रिटिशर के खिलाफ में कुछ घटनाओं का अंजाम दिया जा रहा है। अब ये पूरी की पूरी बात कही कैसे, यहाँ पर कोर्ट में पहुँची कैसे, और कोर्ट में कौन गवाही दिया, तो कोर्ट में यहाँ पर एक ट्रेटर निकल के आता है, ट्रेटर, इंडियन ट्रेटर, नाम है नरेंद्र गोसाई, नरेंद्र गोसाई, ठीक है। इसने क्या किया था, इन लोगों के खिलाफ में, इन लोगों के अगेंस्ट में जो है वो बयान दे दिया था और बताया क्या गया था कि किस तरीके से कंस्पिरेसी वगैरह प्लान की जा रही है। लेकिन अल्टीमेटली यहाँ पर सी आर दास ने अरविंदो घोष को तो बचा लिया, अरविंदो घोष को यहाँ पर बचा लिया किसी तरीके से, लेकिन जो बारिंद्रनाथ घोष है इनको अल्टीमेटली इम्प्रिजनमेंट हो जाती है, इनको इम्प्रिजनमेंट हो जाती है, जेल हो जाती है। लेकिन यहाँ पर जो ट्रेटर हैं ये नरेंद्र गोसाई, इनके ये अब लोगों के दिमाग में खटकने लग गए थे। अब इसी अनुशीलन समिति के दो और लोग थे, हम लोग बातें कर रहे हैं अनुशीलन समिति, ध्यान है ना, तो अनुशीलन समिति के दो लोग रहते हैं जिनका नाम रहता है कन्हई लाल, this is Kanhai Lal, और दूसरे एक और रहते हैं सत्येंद्र, सत्येंद्र। इन दोनों लोगों ने क्या किया, ये नरेंद्र गोसाई की मर्डर कर दिया, इन लोगों को जा, जा करके मार दिया गया। मार देने के खिलाफ ऑब्वियस सी बात है, ब्रिटिशर जो होता है वो फिर से, अ, गर्म तो हो ही जाएंगे, कहेंगे कि यार हमारे कस्टडी में हमारा बंदा हम ही को मार दे रहे हैं। तो अल्टीमेटली हुआ क्या, कन्हई लाल और जो सत्येंद्र है, इन दोनों लोगों को फिर hang till death, this is hang till death, मार दिया गया था अल्टीमेटली इन लोगों को, ठीक है। तो ये थी पूरी अलीगढ़, सॉरी अलीपुर कंस्पिरेसी के बारे में। आगे अगर देखा जाए तो नेक्स्ट एक और छोटी सी घटना होती है सूर्य सेन के द्वारा। अब यहाँ पर क्या होता है, एक सूर्य सेन साहब रहते हैं, this is Surya Sen. इन्होंने अपना एक अगेन एक, अ, आर्मी बना के रखा रहता है जिसका नाम है I R A. I R A का पूरा मतलब क्या है, Indian, this is Indian Republican Army, Republican Army. इन्होंने कहा कि चलो यार हमें भी कुछ ना कुछ जो होता है करते रहना चाहिए। तो इन्होंने क्या है, तीन इलाकों को चुना था। कौन कौन से, Chittagong, this is Chittagong, Chittagong के अलावा आपका बारीसाल, और बारीसाल के अलावा एक था मेनन। यहाँ पर इन लोगों ने क्या है कि जो, अ, रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ हैं वो करना शुरू किया गया था। 1930 की बात है, 1930 में ये सारी की सारी घटनाएं की जा रही थी। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, Chittagong armoury case, this is Chittagong armoury case.
Chittagong armoury case. यहाँ पर होता क्या है कि जो सूर्य सेन और उनकी आर्मी होती है, सूर्य सेन, ये लोग क्या है कि जो ब्रिटिशर की बेसिकली एक तरीके से कह लीजिए कि फोर्ट रहता है उसमें जा कर के घुस जाते हैं और वहाँ पर जितने भी आर्म्स वगैरह हैं उनको अपने कब्जे में ले लेते हैं और जो ब्रिटिशर हैं उनको मतलब बंदी बना लेते हैं एक तरीके से कह लीजिए। तो ये पूरा का पूरा चटगांव आर्मरी केस होता है, चटगांव आर्मरी केस के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पर लोगों के मन में, अब ब्रिटिशर के मन में खौफ आ गया, अरे यार मतलब अभी तक तो बाहर चल रहा था, अब तो ये घर के अंदर में घुस करके हम लोगों को मारना शुरू कर दिए हैं। तो अल्टीमेटली क्या हुआ कि अब इसकी इंक्वायरी की जानी शुरू हो गई और इंक्वायरी करने पर यहाँ पर हमारे जो सूर्य सेन है इनको हैंग टिल डेथ, इनको मार दिया जाता है, फांसी पे चढ़ा दिया जाता है, तो हैंग टिल डेथ हो जाती है। और इनके साथ में जो लोग रहते हैं, इनके साथ में कौन-कौन लोग रहते हैं, इनका नाम है अनंत सिंह, this is अनंत, ठीक है, अनंत। इसके अलावा अंबिका, अनंत अंबिका, इसके अलावा मणिलाल और लोकनाथ, इन लोगों को इम्प्रिजन कर दिया जाता है, इनको जेल में बंद कर दिया जाता है। और इस तरीके से सूर्य सेन की भी कहानी ख़त्म हो जाती है। तो ये थी पूरी की पूरी बंगाल में क्या-क्या घटनाएं हुई उनके बारे में एक बार फटाफट क्विक रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहले बर्रा डकैती हुई थी जो कि पुलिन दास, पुलिन बिहारी दास के द्वारा किया गया था। फिर बॉम्ब अटैक होता है किंग्सफोर्ड के ऊपर में, मजिस्ट्रेट किंग्सफोर्ड के ऊपर में, प्रफुल्ल चंद्र और खुदीराम बोस ने किया था। फिर हार्डिंग बॉम्ब केस होता है, दिल्ली कंस्पिरेसी, जिसके बारे में हम लोगों ने बहुत ही डिटेल में बातें की, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पर, जब ये जॉर्ज लोग आए थे, जॉर्ज फाइव किंग्स आए थे, तो 1911 में यहीं पर दिल्ली दरबार किया गया था। सो this is Delhi दरबार का आयोजन किया गया था, दिल्ली दरबार। इसके अलावा इससे पहले कौन किया था? इससे पहले आपका जो दिस लिटन था उसने किया था, ठीक है। उस समय प्लेग भी फैला हुआ था, खैर ये सब हम लोग बातें कर चुके हैं, ठीक है। फिर उसके बाद से अलीपुर कंस्पिरेसी के बारे में हम लोगों ने बात किया, जहां पर अरविंदो घोष और बारिंद्रनाथ घोष थे। फिर हमारे सूर्य सेन के बारे में हम लोगों ने बात किया, इंडियन रिपब्लिकन आर्मी के बारे में बात किया, क्लियर है। यहाँ पर अब थोड़ा सा एक और नया सेगमेंट देख लेते हैं और वो है वुमेन सेगमेंट। वुमेन के बारे में भी देख लेते हैं कि वुमेन ने क्या-क्या काम किए थे। तो देखिए, हम लोग बातें अभी भी बंगाल की ही कर रहे हैं, सो कीप इन माइंड, ठीक है। वुमेन में देखिए दो तीन लोगों का नाम इंपॉर्टेंट है और उनका नाम भी याद रखिएगा। कौन-कौन लोग हैं, देखिए एक नाम है प्रीति लता, ठीक है, प्रीति लता, और ये बेसिकली इसी अनुशीलन समिति की ही मेंबर रहती हैं, अनुशीलन, अनुशीलन समिति की मेंबर रहती हैं, ठीक है। अच्छा, अनुशीलन समिति की एकमात्र जो महिला रहती हैं उस समय पुराने टाइम पर, बाद में तो खैर काफ़ी लोग हो जाते हैं, और उनका नाम है सिस्टर निवेदिता, सिस्टर निवेदिता, ठीक है। खैर अभी हम लोग इसके बारे में बात भी करेंगे, ठीक है। तो प्रीतिलता अनुशीलन समिति में रहती हैं और इन्होंने क्या है कि रेलवे इंस्टीट्यूट पर अटैक किया था, रेलवे इंस्टीट्यूट पर अटैक किया था प्रीतिलता। इसके अलावा कल्पना दत्ता थी, सो this is Kalpana दत्ता थी। इसके अलावा सुनिधि चौधरी, सुनिधि, सुनिधि चौधरी थी और शांति थी, ठीक है। इन लोगों ने क्या किया था, इन लोगों ने कोमिला के डीएम की मतलब मर्डर कर दिया था। तो this is Comilla का जो डीएम था उसका मर्डर कर दिया था। इसके अलावा एक ही बड़ी खतरनाक चीज़ की गई थी, वो थी बीना दास के द्वारा। So this is, one second, this is Bina Das. Bina Das ने क्या किया था कि गई थी, अपना कॉन्वोकेशन था, मेडल लेने जा रही थी और वहाँ पर जो गवर्नर था, गवर्नर के ऊपर में गोली चला दिया गया था। तो गवर्नर वॉज शॉट, इतना खतरनाक काम किया गया था। ऑब्वियस सी बात है, इन सब लोगों को पकड़ करके जेल में डाल दिया गया था या फिर इनको हैंग टिल डेथ मतलब कि फांसी दे दी गई थी। लेकिन खैर वुमेन की भी कंट्रीब्यूशन हमारे इस बंगाल के रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट में देखने को मिलती है and that is the main thing about all this thing, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम लोग ज़रा बातें करते हैं यूपी के बारे में। यूपी में देख लेते हैं कि क्या चल रहा है। सो यूपी में क्या चल रहा है, देखिए यूपी में कोरोना चल रहा है आजकल। खैर देखिए यहाँ पर यूपी के बारे में अगर बात किया जाए, सो यूपी में हमारे एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाती है, that is H R A. H R A का मतलब है Hindustan Republican Army. So this is Hindustan Republican Army और ये बनाई जाती है तीन लोगों के द्वारा। कौन-कौन रहते हैं? हमारे राम प्रसाद बिस्मिल रहते हैं, इसके अलावा चंद्रशेखर आज़ाद रहते हैं, ठीक है। इसके अलावा और कौन रहते हैं? Sachindra Nath Sanyal. So this is Sachindra Nath Sanyal. होता क्या है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन बनाने के लिए ऑब्वियस सी बात है फाइनेंस की ज़रूरत पड़ती है। तो फाइनेंस के लिए ये लोग क्या करते हैं कि ट्रेन लूटा करते थे। और एक बार की बात है, अल्टीमेटली इन्होंने कहा कि यार अब एक बड़ा घटना करना पड़ेगा, तो इसलिए इन्होंने काकोरी कंस्पिरेसी की गई। This is Kakori conspiracy. Kakori में किया ये गया कि इन्होंने एक ट्रेन थी, eight down train, eight down train को इन लोगों ने टारगेट किया जो जा रही थी सहारनपुर से लखनऊ की ओर में, और इसको इन लोगों ने लूट लिया था। लूटने के बाद में ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर थोड़ी झड़प भी हुई होगी, मारे भी गए होंगे लोग। तो यहाँ पर क्या अल्टीमेटली ये पूरी की पूरी खबर जो है वो पहुँचती है ब्रिटिशर के पास में और इंक्वायरी बैठती है। इंक्वायरी बैठेगी तो सीधी सी बात है पकड़े भी जाएंगे लोग, और पकड़े जाने के बाद में अल्टीमेटली डेथ भी हुई थी लोगों की। तो यहाँ पर एक सेकेंड ये इरेज कर दिया जाए, यस। तो यहाँ पर अल्टीमेटली होता ये है कि होता ये है कि जो हमारे राम प्रसाद बिस्मिल रहते हैं, राम प्रसाद बिस्मिल, इनको गोरखपुर के जेल में इनको हैंग कर दिया जाता है, ठीक है, हैंग कर दिया जाता है। दूसरे इसी तरीके से हमारे अशफाक उल्ला खां थे, अशफाक अशफाक उल्ला खां, इनको फैज़ाबाद में, फैज़ाबाद में हैंग कर दिया जाता है, ठीक है। सारे इलाके गोरखपुर के ही पास पास में हैं, ठीक है। अशफाक उल्ला खां को फैज़ाबाद में फांसी दे दी जाती है। इसी तरीके से रोशन लाल थे, रोशन लाल को इलाहाबाद में दे दिया जाता है फांसी, ठीक है। और इसी तरीके से राजेंद्र लाहिड़ी रहते हैं, this is Rajendra Lahiri, और इनको गोंडा में फांसी दी जाती है। गोंडा लखनऊ से पहले एक स्टेशन पड़ता है और खैर आज तो डेवलप हो गया, लेकिन उस समय एक छोटा सा इलाका हुआ करता था। तो ये सारी चीज़ें होती थी। और हमारे जो आज़ाद साहब हैं, ये आज़ाद तो खैर आज़ाद हैं, ये यहाँ से भाग जाते हैं, यहाँ से ये एस्केप कर जाते हैं। एस्केप करने के बाद में थोड़े दिन अंडरग्राउंड रहते हैं। अंडरग्राउंड होने के बाद अल्टीमेटली ये फिर से बाहर निकलते हैं और 1928 में इन्होंने एक अपना नया ऑर्गेनाइजेशन बनाया और इसका नाम रखा गया है H S R A, Hindustan Socialist Republican Party, Socialist Republican Party. और ये बनाया गया था दिल्ली, दिल्ली में, ठीक है। दिल्ली में ही फिरोज शाह कोटला मैदान है, वहाँ पर इन मतलब अनाउंसमेंट की गई थी। अब इसके बहुत सारे मेंबर थे, आज़ाद भी थे, ठीक है। इसमें कई सारी घटनाएँ की गई थी, जैसे एक था सांडर्स का मर्डर, सांडर्स मर्डर प्लान। अब यहाँ पर कौन थे हमारे? भगत सिंह, ठीक है, भगत सिंह ने प्लान किया था। इसके अलावा राजशेखर थे, राजगुरु थे, सॉरी राजगुरु, ठीक है, तो ये और आज़ाद थे। इन लोगों ने बेसिकली इनका प्लान किया था, सांडर्स का मर्डर का प्लान किया गया था। दूसरा इसी तरीके से लाहौर कंस्पिरेसी है, लाहौर कंस्पिरेसी, ठीक है। देखिए छोटी छोटी कंस्पिरेसीज हैं but they are very very important, ठीक है। और बुक्स वगैरह में जनरली क्या होता है, बहुत ही मिक्स व्यू दिया रहता है, बहुत ही कॉम्प्लेक्स दिया रहता है, जिससे आइडिया नहीं लग पाता है। देखिए लाहौर कंस्पिरेसी में होता क्या है, देखिए यहाँ पर जब सांडर्स की हत्या का वाला प्लान होता है तो यहाँ पर लोग भाग जाते हैं, तो कोई भी मिलता नहीं है, तो कोई ट्रायल नहीं हो पाता है, लेकिन हाँ खोज अभी भी चल रही है। लाहौर कंस्पिरेसी में हुआ क्या था कि यहाँ पर ट्रेड डिस्प्यूट बिल और पब्लिक सेफ्टी बिल ये लाना था, पब्लिक सेफ्टी बिल। अब इन दोनों, ये दोनों बिल एक्चुअल में मतलब इंडियंस के अगेंस्ट में थे, और इस कारण से जो हमारे भगत सिंह थे, भगत सिंह और इसके अलावा बटुकेश्वर दत्त, बटुकेश्वर, इन दोनों लोगों ने क्या किया, बॉम्ब लेकर के गए थे और अल्टीमेटली यहाँ पर जो हाउस थी, हाउस में इन्होंने बम अटैक किया। बॉम्ब अटैक ऐसे जगह पर किया गया था जहाँ पर कोई था नहीं, तो बेसिकली ये लॉन्ग लिव रिवोल्यूशन, इनकलाब की बातों को दिखाने के लिए, सुनाने के लिए किया गया था। तो ये थी लाहौर कंस्पिरेसी जो लाहौर के पार्लियामेंट में हाउस में की गई थी, और सैंडर्स मर्डर, ये दो काम किया गया था इनके द्वारा।
ठीक है, तो ये दो लोगों का नाम आपको ध्यान रखना है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसके अलावा एक दो चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी होंगी, जैसे क्या रखना है यहाँ पर देख लेते हैं। जैसे ये जो इनकलाब है, इनकलाब ये क्या है, इनकलाब लॉन्ग लिव रिवोल्यूशन, और ये बेसिकली मोहम्मद इकबाल ने, मोहम्मद इकबाल ने ये टर्म निकाला था। कब लिखा था, कहाँ लिखा था, बंग ए दर्रा बुक में लिखा था, बंग ए दर्रा बुक में लिखा गया था। इसके अलावा जो हमारे भगत सिंह थे, इन्होंने क्या किया था, पंजाब में, this is Punjab में एक नौजवान सभा बनाया था, नौजवान सभा। और यहाँ पर कौन-कौन लोग थे इसके बनाने में, तो एक थे हमारे भगत सिंह, ठीक है, भगत सिंह तो खुद ही हो गए। इसके अलावा यशपाल, यशपाल के अलावा और कौन थे, यशपाल के अलावा छबील दास थे, तो this is छबील दास, ठीक है, तो छबील दास थे। देखिए ये सब परेशान होने की जरूरत नहीं है, वी आर डिस्कसिंग, अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। इसके बाद से ये सारी चीज़ें रिटर्न में है, सो don't worry, discussion करने के बाद में जो रिटर्न वाली पार्ट है वो आप देख सकते हैं, पीडीएफ वगैरह देख सकते हैं, ठीक है। ओके, सो पंजाब में हम लोग बातें कर रहे थे कि नौजवान, पंजाब नौजवान सभा बना ली गई थी, इनकलाब की कहानी हो गई थी, ये सारी चीज़ें की गई थी। अच्छा, एक बॉम्ब वाली केस भी आप लोग समझ रहे होंगे, बॉम्ब का क्या कहानी है। बॉम्ब जो बंगाल में बनाया जा रहा था, बंगाल की कहानी है, बंगाल में भी बनाया जाएगा, तो बंगाल में जो बनाया जा रहा था वो बना रहे थे हेमचंद्र के द्वारा, हेमचंद्र, ठीक है, हेमचंद्र बना रहे थे बंगाल में। और यूपी में कौन बना रहा था, तो यूपी में बना रहा था भगवती चरण वोहरा, तो this is Bhagwati Charan Vohra, ठीक है, भगवती चरण वोहरा। तो इन्होंने हालांकि बुक भी लिखी थी फिलॉसफी ऑफ the bomb. खैर ये चीज़ें हैं। तो बॉम्ब के बारे में आपको पता होना चाहिए कि बंगाल वाले बॉम्ब हैं हेमचंद्र के द्वारा और भगवती चरण वोहरा ये बॉम्ब बना रहे थे यूपी में। तो ये दोनों लोगों के बारे में ध्यान रखिएगा। अब हम लोग जरा आ जाते हैं महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र से पहले जरा पंजाब के बारे में देख लेते हैं, because बहुत ही छोटा सा है। देखिए पंजाब में क्या हुआ था कि मैक्सिमम लोग जो है वो बाद में फॉरेन चले गए थे। तो यहाँ पर क्या है, पंजाब में एक दो नाम है जो इंपॉर्टेंट है। एक का नाम याद रखिएगा, अंजुमे, अंजुमे मोहब्बाने वतन, ठीक है, मोहब्बाने वतन, ये ऑर्गेनाइजेशन एक बनाई गई थी हमारे पंजाब में। और इसमें कौन-कौन लोग थे, अम्बा प्रसाद थे, फिर आपके लाला हरदयाल थे, अजीत सिंह थे, ठीक है। तो ये केवल और केवल आपके पंजाब में काम आ जाएगी, ठीक है। फिर हमारे पास आते हैं और हम लोग देख लेते हैं हमारा किसके बारे में, महाराष्ट्र के बारे में, कि महाराष्ट्र में आखिर क्या चल रहा है। तो महाराष्ट्र के लिए हम लोग एक काम करते हैं, नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं, न्यू पेज पे, ठीक है। ओके, सो महाराष्ट्र में क्या चीज़ें चल रही हैं, महाराष्ट्र देखिए जिस तरीके से बॉम्बे में, सॉरी बंगाल में बड़ी बड़ी घटनाएं हो रही थी, सेम वैसे ही महाराष्ट्र में भी बड़ी बड़ी घटनाएं हो रही थी। यहाँ पर हुआ क्या था कि 1918 में सबसे पहले 1918 में यहाँ पर एक चापेकर ब्रदर्स थे, चापेकर ब्रदर्स। अब देखिए जब चापेकर ब्रदर्स का नाम पढ़ेंगे तो पहले ऑर्गेनाइजेशन का नाम भी देख लेते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन थी व्यायाम मंडली, व्यायाम मंडली, ठीक है। ये जो व्यायाम मंडली थी एक्चुअल में है तो थी ये पहलवानों वाली, ठीक है, लेकिन ये रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ भी करते थे। अब यहाँ पर ये जो व्यायाम मंडली थी ये थी चितपावन ब्राह्मणों की, चितपावन ब्राह्मण्स की, ठीक है। अब हुआ क्या कि ये लोग रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ तो करते ही थे, जस्ट लाइक अनुशीलन समिति, वैसे ही ये भी रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ करते थे। हुआ क्या, चापेकर ब्रदर्स में, चापेकर ब्रदर मतलब चापेकर बंधु, यानी दोनों भाई होंगे तो नाम भी कुछ होगा ना। एक का नाम था बालकृष्ण चापेकर, बालकृष्ण चापेकर, और दूसरे का नाम था दामोदर चापेकर, दामोदर चापेकर। इन लोगों ने किया क्या कि उस समय प्लेग बहुत ज़्यादा फैला हुआ था। प्लेग फैले होने के कारण से रेंड एंड एमहर्स्ट कमेटी बनाई गई थी, एमहर्स्ट कमेटी। और इन लोगों का काम था घर घर में जा जा कर के चेक करना कि यार प्लेग से क्या दिक्कतें हो रही हैं और उसको लेकर के एक सोल्यूशन प्रोवाइड करना। लेकिन इन लोगों ने किया क्या, मिसयूज़ ऑफ पावर। इन लोगों ने मिसयूज़ ऑफ पावर, इन लोगों ने क्या किया, घर घर में जा जा करके महिलाओं के साथ में छेड़खानियाँ की थी, मॉलेस्टेशन किया था, और इस कारण से जो ये हमारे चापेकर ब्रदर्स थे इन लोगों को गुस्सा आ गया और इन लोगों ने क्या किया था कि रेंड और एमहर्स्ट का मर्डर कर दिया। मर्डर करने के बाद खैर बहुत ही सीन क्लियर है, इन दोनों लोगों को बाद में हैंग टिल डेथ कर दिया जाएगा, तो बाद में इन लोगों को फांसी भी दे दी गई थी। लेकिन अल्टीमेटली हुआ क्या, इन लोगों ने मर्डर कर दिया था रेंड और एमहर्स्ट का। That was good thing. इसके अलावा अगर बात किया जाए तो फिर कहानी आती है 1904 में, और यहाँ पर एक साहब रहते हैं जिनका नाम है V D Savarkar. So this is V D Savarkar. देखिए वी डी सावरकर थे तो बहुत अच्छे, ठीक है, और इनफैक्ट थे भी अच्छे, लेकिन इनके जो थॉट्स हैं वो आज की डेट में बहुत ज़्यादा मॉडिफाई कर दिया गया है, ठीक है। तो इनफैक्ट आप लोगों को अगर इनके बारे में पढ़ेंगे तो आपको पता भी चलेगा कि कितना ज़्यादा मॉडिफिकेशन कर दिया गया है। हालांकि ये थे बहुत ही ज़्यादा रिवॉल्यूशनरी और बहुत ही नेशनलिस्ट भी थे। वी डी सावरकर के साथ में ज़रा सुन लीजिएगा, इन्होंने क्या किया था कि 1904 में अपनी एक मित्र मेला बनाई थी। मित्र मेला, जब ये छोटे थे तभी की बात की जा रही है, 16-17 साल के थे तभी इन्होंने मित्र मेला बनाया था। और रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को ये लोग करते नहीं थे, बट हाँ उसके बारे में चर्चा करते थे, डिस्कशन करते थे। आगे जा कर के जब ये हमारे वी डी सावरकर साहब बड़े होते हैं तो बड़े होने के बाद में यही मित्र मेला का नाम रख दिया जाता है अभिनव भारत, अभिनव भारत। अब ये जो अभिनव भारत है ये रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को करना शुरू कर दिया था। अब इसने क्या किया था, एक नासिक कंस्पिरेसी की गई थी, नासिक कंस्पिरेसी। और इस नासिक कंस्पिरेसी में हुआ क्या कि कई लोगों का इन्वॉल्वमेंट था, उसमें हमारे वी डी सावरकर साहब का भी इन्वॉल्वमेंट था। यहाँ पर अच्छा, नासिक कंस्पिरेसी में किया क्या गया था, यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट था जैक्सन, उसका मर्डर कर दिया गया था, जैक्सन मर्डर कर दिया गया था। और ये था बेसिकली नासिक का, तो नासिक कंस्पिरेसी के नाम से बेसिकली ये जाना जाता है। अब ये मर्डर करने वाले थे कौन, इनका नाम था अनंत लक्ष्मण कन्हारे, अनंत लक्ष्मण कन्हारे, ठीक है। और ये थे बेसिकली कर्वे ग्रुप के, कर्वे ग्रुप के। कर्वे ग्रुप के बारे में आप लोग जानते होंगे, इन्होंने वीडियोस के लिए बहुत ज़्यादा काम किया हुआ है, वीडियो के लिए विडो सोसाइटी खोली गई थी। इसके अलावा वुमेन के एजुकेशन के लिए फर्स्ट वुमेन यूनिवर्सिटी भी इन्हीं लोगों के द्वारा खोली गई थी 1906 में, ठीक है, कर्वे ग्रुप के ही द्वारा। तो अनंत लक्ष्मण कन्हारे ने बेसिकली इस जैक्सन के मार दिया गया था और नासिक कंस्पिरेसी के लेकर के इनको बाहर भेज दिया गया था। बाहर मतलब कि इनको मतलब इम्प्रिजनमेंट कर दी गई थी। तो this is imprisoned, imprisonment कर दी गई थी। लेकिन जो हमारे वी डी सावरकर साहब थे ये भाग गए। कहाँ भाग गए? लंदन भाग गए। लंदन भागने के बाद में ये जाएंगे कहाँ? ये जाते हैं India House. This is India House. अब ये देखिए जो इंडिया हाउस है ये क्या चीज़ है और इसकी कहानी क्या है। हालांकि इसकी कहानी हम लोग जब अभी फॉरेन के बारे में बात करेंगे, लंदन में कौन-कौन सी चीज़ें हुई थी उसके बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर ज़्यादा आपको समझ में आएगा। लेकिन खैर इनके बारे में थोड़ा सा बेसिक डिटेल्स तो जानना बनता है। देखिए हुआ क्या, अब हम लोग वी डी सावरकर से ज़रा आ जाते हैं लंदन में और हम लोग बात करते हैं श्यामजी कृष्ण जी वर्मा के द्वारा। श्यामजी कृष्ण वर्मा के बारे में, कृष्ण वर्मा ये क्या थे? हालांकि ये पंजाब में जन्मे थे लेकिन अल्टीमेटली ये मूव कर गए थे लंदन में ही। और लंदन में इन्होंने क्या किया था कि यहाँ पर एक इंडियन होम रूल सोसाइटी बनाया था, इंडियन होम रूल सोसाइटी। कोई भी रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी नहीं करते थे, लेकिन हाँ यहाँ पर जो है डिस्कशन वगैरह किया जाता था, इंडियन Independence Struggle के बारे में डिस्कशन वगैरह किया था, लेकिन कुछ काम कुछ खास काम ये नहीं करते थे। इन्होंने अपनी एक मैगजीन निकाली थी, मैगजीन जो इस होम रूल से रिलेटेड थी, नाम था इसका इंडियन सोशलिस्ट, इंडियन सोशलिस्ट। और इसके अलावा ये करते क्या थे कि अगर मान लेते हैं कि भारत से, इंडिया से कोई भी बाहर से आता था, लंदन में आता था, तो उसके लिए इन्होंने एक हॉस्टल खोल रखा था, उसका नाम था Indian Indian House. This is Indian House. तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर हमारे वी डी सावरकर साहब यहाँ पर आ रहे हैं तो ये भी इंडियन हाउस में आकर के रुकेंगे। इंडियन हाउस के जो चेयरमैन थे या कह लीजिए जो प्रेसिडेंट थे, उनका नाम था मदन लाल ढींगरा। इनका नाम था मदन लाल ढींगरा। अब हुआ ये, मदन लाल ढींगरा और वी डी सावरकर यहाँ पर पहुँच चुके हैं। तो एक बार इन्होंने क्या किया था, जब डिस्कशन किया तो 1857 वॉर को लेकर के डिस्कशन हुआ और यहाँ पर वी डी सावरकर ने फर्स्ट इंडियन Independence Struggle की कहानी बताई, फर्स्ट इंडियन Independence Struggle, और इसी पर इन्होंने अपनी बुक भी लिखी 1857 वॉर पे। कहा जाता है कि ये 1857 के लिए बेस्ट बुक है बताने के लिए क्या चीज़ें हुई थी, सारे फैक्ट सारे फिगर्स इन लोगों ने काफ़ी अच्छे से दिखाए थे। वी डी सावरकर ने जब ये 1857 वाली वॉर अपनी पूरी कहानी दिखाई तो अल्टीमेटली यहाँ पर लोग जो है बहुत ज़्यादा इंथुजियास्टिक हो गए। इंथुजियास्टिक होने के बाद में अब इंडियन जो हाउस है, इंडियन हाउस का अब काम क्या हो गया, इंडियन हाउस का अब काम हो गया रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी को अंजाम देना।
तो अब ये रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को अंजाम देना शुरू कर दिए थे। ये सारी कहानी कहाँ चल रही है? लंदन में चल रही है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इनके साथ में अब बहुत सारे लोग जुड़ गए थे, जैसे मदन लाल ढींगरा पहले से हैं, वी डी सावरकर आ गए, इसके अलावा लाला हरदयाल आ गए थे, लाला हरदयाल, इसके अलावा द्वारका दास आ गए, द्वारका दास, ठीक है, बरकतुल्ला आ गए, बरकतुल्ला, इसके अलावा एक थे महाराजा, महाराजा दस रणदीप, ठीक है, तो महाराजा रणदीप भी आ गए थे। तो ये लोग बेसिकली आ गए थे यहाँ पर, सॉरी महाराजा महेंद्र आ गए थे, महाराजा महेंद्र, ठीक है। तो ये लोग आ गए थे बेसिकली, इन दोनों लोगों का नाम याद रखिएगा, महाराजा महेंद्र और बरकतुल्ला, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अभी हम लोग आएंगे क्यों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये लोग बेसिकली, ये लोग इस इंडियन हाउस से रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को काम करना शुरू किए थे। अब रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी का कुछ एग्जाम्पल भी मिलना चाहिए। करते क्या थे ये लोग कि जो किताबें वगैरह होती थी उसमें ये लोग जो गन होते हैं, गन की सप्लाई करना शुरू कर दिए थे, लोगों को पोलराइज करना शुरू कर दिए थे अगेंस्ट इंडियन स्ट्रगल, कि आप इंडियन स्ट्रगल में जाइए, वहाँ पर गन वगैरह, बारूद वगैरह, बॉम्ब वगैरह, ये सब हम देंगे। और इस बीच में इंथुजियाज्म, इंथुजियाज्म में हुआ क्या कि यहीं पर यहाँ का एक मजिस्ट्रेट था, उसकी हत्या कर दी गई। मजिस्ट्रेट क्या नाम था उसका? William Hunt Curwe, William Hunt Curzon, इसका इन लोगों ने मर्डर कर दिया। अब मर्डर करने के बाद में ये जितना भी एक्टिविटी इंडियन हाउस में चल रहा था, ये सारी चीज़ें अब ये मार्केट में आ गई। मार्केट में आने के बाद में ऑब्वियस सी बात है ब्रिटिशर इन पर कंट्रोल करेंगे। तो ब्रिटिशर ने क्या किया, अरेस्ट किया, सबको अरेस्ट किया। अब अरेस्ट करने में कौन-कौन लोग हैं? हमारे श्यामजी कृष्ण जी वर्मा हैं, श्यामजी कृष्ण जी वर्मा, श्यामजी कृष्ण जी वर्मा भाग करके कहाँ चले गए? जर्मनी। जर्मनी, जर्मनी जा करके कहीं रुकेंगे तो रुकेंगे कहाँ? Bhikaji Kama के पास में, Bhikaji Kama के पास में। अभी Bhikaji Kama कौन है, क्या है, ये सब हम लोग बाद में बातें करेंगे, ठीक है। तो Bhikaji Kama के पास में भाग करके श्यामजी कृष्ण जी वर्मा चले गए। अब कौन बचा? मदन लाल ढींगरा बचे। मदन लाल ढींगरा को hang till death, hang till death, इनको फिर मार दिया गया, फांसी दे दी गई। वी डी सावरकर फिर आए, वी डी सावरकर को वापस ले आया गया इंडिया। क्यों? क्योंकि उनके ऊपर में दो चार्ज है, एक नासिक कंस्पिरेसी का भी है और साथ ही साथ में ये आपकी इंडिया हाउस वाली हो गई, ठीक है। तो इंडिया हाउस, तो इनको ले आया गया इंडिया में, ठीक है। अब जब इंडिया में ले आया जा रहा था तो दो चीज़ भी अगेन इंपॉर्टेंट है, क्रूज़ का नाम पूछा जाता है, ठीक है, कौन से जहाज़ से लेकर के गए थे। तो देखिए ये मोरिया जहाज़ से गए थे और, और सॉरी पोर्शिया जहाज़ से गए थे, एक सेकेंड, जब ये लंदन गए थे तो पोर्शिया जहाज़ से गए थे और ओरिया जहाज़ से इनको वापस लाया गया था। तो ये हो गया जब गए थे और ये हो गया जब वापस लाए गए हैं, ठीक है। तो जहाज़ का नाम भी इंपॉर्टेंट है। अब जब हमारे वी डी सावरकर साहब को लेकर के आया जा रहा था तो जब ये इंडिया में पास में पहुँचे थे तो ये जो ओशियन था उसमें कूद गए थे और कूद करके पहुँच गए थे फ्रेंच कॉलोनी के पास में, फ्रेंच कॉलोनी के पास में गोवा। लेकिन अल्टीमेटली जो ब्रिटिशर थे उन लोगों ने इस फ्रेंच वालों से वी डी सावरकर को मांग लिया और अल्टीमेटली वी डी सावरकर को इम्प्रिजनमेंट दे दी गई थी। तो इम्प्रिजनमेंट हो गई अल्टीमेटली वी डी सावरकर की, ठीक है। फिर कौन बचा? फिर बचे हमारे लाला हरदयाल, द्वारका दास, बरकतुल्ला और महाराजा महेंद्र। अब हुआ क्या कि लाला हरदयाल और जो आपके द्वारका दास हैं ये लोग चले गए कहाँ पर? यूएसए। यूएसए चले गए और वहाँ पर जा कर के इन लोगों ने गदर पार्टी बना ली, गदर पार्टी, ठीक है, ये भी आएगा तो ध्यान रखिएगा, गदर पार्टी बना ली। जैसे देखिए लोगों को यही डाउट रहता है कि आखिर में ये सारी चीज़ें हुई तो कैसे हुई, कहाँ से लोग गए, कैसे गए, है ना, तो ये क्लियर होना चाहिए आपको। फिर आपके जो बरकतुल्ला और महेंद्र ये हैं, ये लोग भी कायदे से शुरू में गए थे यूएसए ही, लेकिन बाद में ये लोग अफ़गानिस्तान चले गए थे, अफ़गानिस्तान। अब ये अफ़गानिस्तान क्यों गए थे, क्या हुआ था अफ़गानिस्तान में, ये सब चीज़ें हम लोग खैर थोड़ी देर में अभी बात करेंगे ही, सो don't worry, ठीक है। तो ये कहानी हो जाती है पूरी की पूरी हमारे इस महाराष्ट्र के बारे में, और ये सीन रहता है महाराष्ट्र का। क्लियर हो गया क्या क्या चीज़ें हुई हैं, कैसे हुई हैं, ठीक है। तो ये आपका पूरा डोमेस्टिक के बारे में हो गया। अब हम लोग जरा डोमेस्टिक के बाद अब जरा यहाँ पर जितनी भी लंदन वगैरह के बारे में चीज़ें देख रखे हैं, तो एक काम करते हैं, थोड़ा सा देख भी लेते हैं कि आखिर में ये जो लंदन वाली चीज़ें हैं ये चल रही हैं तो क्या चल रही हैं और फॉरेन में क्या कुछ चीज़ें हो रही हैं। तो चलिए फिर one second, let me take another page and let us discuss the things. अब हम लोग ज़रा बातें कर लेते हैं फॉरेन की कि फॉरेन में क्या कुछ चीज़ें चल रहा है, ठीक है। वन सेकेंड, यस, तो फॉरेन में क्या कुछ चीज़ें चल रही हैं, तो फॉरेन में देखिए जो चीज़ें चल रही हैं वो तीन चार जगहों पर चल रही थी। जैसे एक थी आपकी जो लंदन में चल रही थी, ठीक है, हालांकि इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर ही लिया है, ज़्यादा नहीं करेंगे अब। दूसरा है हम लोग बातें करेंगे जर्मनी में क्या कुछ चीज़ें चल रही हैं, फिर हम लोग बातें करेंगे कहाँ पे, यूएसए में क्या कुछ चीज़ें चल रही हैं, फिर हम लोग लास्ट में बातें करेंगे अफ़गानिस्तान में क्या चल रहा है, और एक और चीज़ हम लोग बात कर लेंगे जापान के बारे में, ठीक है, जापान, ठीक है। लंदन में तो खैर हम लोगों ने देख ही लिया कि यहाँ पर श्यामजी कृष्ण जी वर्मा थे, तो this is Shyam ji Krishna ji Krishna Varma, ठीक है। और ये अपना क्या चला रहे थे, इंडियन होम रूल सोसाइटी चला रहे थे, इंडियन हाउस चला रहे थे। फिर अल्टीमेटली हुआ क्या कि नासिक कॉन्स्पिरेसी, खैर वहाँ पर जो है मजिस्ट्रेट की मर्डर कर दिया गया था, जिसके कारण से इनको भाग करके आना पड़ गया था जर्मनी में। तो जर्मनी में पहले से कौन थी, Bhikaji Kama. तो this is one second, Bhikaji Cama. अब Bhikaji Kama ये पर्शियन थी, मतलब पारसी थी Bhikaji Kama, इंडियन थी ऑब्वियसली, ठीक है। तो यहाँ पर ये अपना रह रही थी और यहीं पर बेसिकली इनका सारा लाइवलीहुड वगैरह सब कुछ यहीं पर था। इन्होंने क्या किया था, Bhikaji Kama ने जो ये श्यामजी कृष्ण जी वर्मा है, this is Shyamji Krishna ji Varma, इनको फिर अल्टीमेटली यहाँ पर अपने घर में ही रोका, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि जितनी भी एक्टिविटीज़ वगैरह चल रही थी जर्मनी में, वो सारा का सारा Bhikaji Kama ही देख रही थी, इसलिए इनको बोला जाता है mother of Indian struggle, mother of Indian revolution.
Indian revolution, इनको बुलाता है मदर ऑफ इंडियन रिवॉल्यूशन। इन्होंने अपनी दो चार पब्लिकेशंस भी की हैं, उनका नाम भी याद रखिएगा। एक लिखा गया है वंदे मातरम, ध्यान रखिएगा वंदे मातरम बहुत लोगों के द्वारा लिखा गया है, वंदे मातरम लिखा गया है, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने एक और, अ, जो पब्लिकेशन है वो किया था, जो बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं इसको, बोलते हैं, अ, मदन तलवार। तो this is Madan तलवार, ठीक है। तो ये दो पब्लिकेशंस वगैरह ये ध्यान रखिएगा, इन्होंने इसके थ्रू जो होता है लोगों में स्ट्रगल वगैरह के बारे में बताया था। अब यहाँ पर हुआ क्या था कि जर्मनी में ही एक सोशलिस्ट कांग्रेस हो रही थी, that is International Socialist Congress, International Socialist Congress, ठीक है। स्टटगार्ड यहाँ पर एक इलाका है, वहाँ पर हो रही थी। अब यहाँ पर जो स्टटगार्ड में हो रही थी, यहाँ पर इन्होंने इंडियन फ्लैग होस्ट किया था, इंडियन फ्लैग, अपना झंडा भी यहाँ पर पहली बार फॉरेन में अपना झंडा इन लोगों ने फहराया था। अब क्वेश्चन ये उठता है कि झंडा बनाया किसने था, तो झंडा बनाने वाले हमारे थे वी डी सावरकर, ठीक है, वी डी सावरकर, और साथ ही साथ में हेमंत दास। तो this is Hemant Das. इन दोनों लोगों ने क्या बनाया था, झंडा बनाया था। और झंडा फहराया किसने था, हमारे Bhikaji Kama ने ही झंडा फहराया था। क्लियर हो गया क्या चीज़ है, ठीक है। सो ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा एक इंडियन इंडिपेंडेंस समिति भी बनाई गई थी, Indian Independence Council, Independence Council, और ये किसके द्वारा बनाया गया था, इसी Bhikaji Kama के द्वारा, ठीक है, Bhikaji Kama प्लस साथ ही साथ में लाला हरदयाल भी थे, लाला हरदयाल। तो ये भी ध्यान रखिएगा इंडियन इंडिपेंडेंस काउंसिल के बारे में। बाकी लंदन के बारे में पढ़ लिया गया है, जर्मनी के बारे में डिस्कशन हो गया है, सो कुछ भी यहाँ पर अब बचा नहीं है। अब हम लोग जरा बातें कर लेते हैं यूएसए के बारे में, क्योंकि लोग यूएसए ही भाग करके आए हैं। सो यूएसए में हुआ क्या कि पहले तो देख लेते हैं कौन-कौन भाग करके आया था। तो यहाँ पर आए थे एक Barkatullah, so this is Barkatullah, ठीक है। एक सेकंड नीचे लिख लेते हैं ताकि यहाँ पर क्लैरिटी रहेगी, ठीक है। सो this is, यहाँ पर बातें कर लेते हैं, ठीक है, ओके वन सेकेंड, हम्म, ठीक है। तो हमारे बरकतुल्ला साहब ने, यहाँ पर लिख लेते हैं बरकतुल्ला, बरकतुल्ला साहब आए थे। इसके अलावा लाला हरदयाल आए थे, हरदयाल आए थे, ठीक है। इसके अलावा सोन, सोहन लाल आए थे, सोहन लाल भाखना, जैसे भाखना, ठीक है। इसके अलावा राजा महेंद्र भी आए थे, तो राजा महेंद्र भी आए थे, this is Mahendra, ठीक है। इसके अलावा द्वारका दास आए थे, द्वारका दास आए थे, ठीक है। तो ये लोग थे। अब बेसिकली इन लोगों की एक्चुअली कमिटीज़ हैं, इस वजह से नाम याद रखना आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। और एक और है तारकनाथ, याद रखिएगा, this is Taraknath, ठीक है। तो हमारे जो बरकतुल्ला साहब जब यूएसए आए थे तो यहाँ पर इन्होंने न्यूयॉर्क में एक ऑर्गेनाइजेशन ओपन किया, that is Society for Advancement of, Society for Advancement ऑफ इंडिया ये ओपन किया गया था। हालांकि बाद में ये चले गए थे अफ़गानिस्तान, तो ये ध्यान रखिएगा अफ़गानिस्तान की कहानी यहीं से इनकी शुरू होगी, ठीक है। फिर हमारे राजा महेंद्र, ये भी जो होता है अल्टीमेटली कुछ दिन थे यूएसए में, लेकिन अल्टीमेटली ये भी अफ़गानिस्तान ही चले गए थे, तो अफ़गानिस्तान इनको भी जाना है, तो ध्यान रखिएगा राजा महेंद्र और बरकतुल्ला ये लोग जाएंगे अफ़गानिस्तान। जो हमारे लाला हरदयाल हैं और सोहन सिंह भाकना, इन्होंने क्या किया था, गदर पार्टी बना ली थी। This is Ghadar party, कहाँ पर, कनाडा में, ठीक है, कनाडा में इन लोगों ने गदर पार्टी बना ली थी। अब इस गदर पार्टी का काम क्या था, गदर पार्टी, अच्छा एक चीज़ और, इनकी मैगज़ीन कौन सी थी, इनकी मैगज़ीन का नाम याद रखिएगा, मैगज़ीन थी इनकी हिंदुस्तानी गदर, ठीक है, this is Hindustani गदर, ठीक है, हिंदुस्तानी गदर इन लोगों ने मैगज़ीन निकाली हुई थी। तो यहाँ पर इन लोगों ने किया यही था कि जो भी यूएसए में या कनाडा में या जो भी बाहर रह रहा है उनको इंडियन Independence Struggle में जो कुछ भी करना है उसके लिए ये लोग कलेक्ट करते थे लोगों को, बॉम्ब वगैरह दिया जाता था, गन्स वगैरह की सप्लाई की जाती थी। बेसिकली इंडियन Independence Struggle के लिए जो कुछ भी कर सकते थे वो सारी चीज़ें इन लोगों के द्वारा की गई थी, ठीक है। फिर हमारे द्वारका दास, इन्होंने क्या किया था, द्वारका दास ने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग ओपन किया था। This is Indian Independence League, कहाँ पर, कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया में ओपन किया गया था। इसी तरीके से हमारे तारकनाथ ने यूनाइटेड इंडिया हाउस ओपन किया था, यूनाइटेड इंडिया हाउस। देखिए छोटे-छोटे फैक्ट हैं, लेकिन ये सारे फैक्ट आपको याद करने होंगे, ठीक है, because these are important things. तो यूएसए में ये सारी चीज़ें चल रही थी और यहीं पर एक प्रकरण हुआ था, एक केस हुआ था, that is coma Komagata Maru, Komagata Maru incident, ठीक है, कामागाटा मारू इंसिडेंट हुआ था, जो कि अगेन बहुत इंपॉर्टेंट इंसिडेंट है, अभी हम लोग डिस्कस करेंगे इसके बारे में, ठीक है। अब देखिए फटाफट देख लेते हैं अफगानिस्तान में क्या चीज़ें चल रही हैं। अफगानिस्तान में हुआ ये था कि अफगानिस्तान उस समय फ्री हो गया था और रशिया और यूएसएसआर और ब्रिटिश के बीच में जो होता है एक अल्टीमेटली दोनों के बीच में जो होता है एक कंसेंसस हो गया था। और यहाँ पर इन लोगों ने क्या किया था, एक गवर्नमेंट बना ली थी। किन लोगों ने, यही हमारे जो महाराजा, this is महाराजा महेंद्र हैं, महाराजा महेंद्र और बरकतुल्ला ने जा करके अपनी यहाँ पर गवर्नमेंट बना ली थी, इंडिया की गवर्नमेंट ऑब्वियसली। और जर्मनी ने रिकग्निशन भी दिया, जर्मनी और रशिया उस समय का यूएसएसआर ने इसको रिकॉग्नाइज भी किया कि हाँ ठीक है, दे है, they are now independent areas और ब्रिटिश के अंडर अंडर में नहीं है, ठीक है। फिर अल्टीमेटली जापान के बारे में देख लेते हैं। हालांकि जापान के बारे में हम लोग बातें करेंगे जब सुभाष चंद्र बोस के बारे में बातें करेंगे, लेकिन फिर भी दो लाइन यहाँ पर सुन लीजिए। दो लाइन सुनने का मतलब यह है कि यहाँ पर रास बिहारी बोस आएंगे, फिर आपके सुभाष चंद्र बोस भी आएंगे और यहाँ पर बनेगी I N A, Azad Hind force, ठीक है। तो ये आपके पूरे के पूरे इलाके हैं, इनके बारे में आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा, ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। अब ज़रा एक दो इंसिडेंट्स हैं उनके बारे में भी हम लोग देख ही लेते हैं फटाफट, ताकि एक, अ, कंप्लीशन हो जाएगा। तो हम लोगों ने यहाँ पर बात किया कोमागाता मारू इंसिडेंट के बारे में। तो यहाँ पर हमारे पास तीन इंसिडेंट है जिनको आपको ध्यान रखना है, that is Komagata Maru incident, दूसरा है तोशा मारू इंसिडेंट और तीसरा है सिल्क पेपर के बारे में। This is silk paper. तो जो कोमागाता मारू इंसिडेंट है इसके बारे में तो खैर जानते होंगे आप लोग, ये गुरदीत सिंह के द्वारा चलाया गया था। तो this is Gurdeep Singh. Actual में ये इंसिडेंट क्या था और इंसिडेंट से पहले सोर्स क्या है? सोर्स का मतलब ये है सेडिशन कमेटी बनाई गई थी जिससे हमें पता चलता है कि कोमागाता मारू प्रकरण कुछ हुआ था। दूसरा, कैंपबेल ने अपनी एक बुक लिख ली थी, कैम्पबेल ने अपनी बुक लिखी थी और वहाँ पर भी इस कोमागाता मारू प्रकरण का इंसिडेंट का यहाँ पर भी हमें जिक्र मिलता है। हुआ ये था कि जो कनाडा है, कनाडा ने अपना एक लॉ निकाल दिया था और उसमें ये कहा गया था कि कोई भी इंडिया से अगर सीधे आएगा तो ही केवल एंट्री दी जाएगी, तो ही वीज़ा दिया जाएगा, अगर बीच में कहीं रुकता है तो फिर उसे कोई भी वीज़ा नहीं दिया जाएगा। इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो एक तरीके से ये कह सकते हैं आप कि कनाडा ने डायरेक्ट एंट्री मना कर दी थी, डायरेक्ट एंट्री, या फिर कह लीजिए कि कनाडा ने यूरोप इस इंडियंस के लिए एंट्री ही बंद कर दी थी। लेकिन बीच में क्या हुआ कि जो कनाडा की हाई कोर्ट थी वहाँ, सॉरी कनाडा की जो सुप्रीम कोर्ट थी उसने कुछ लोगों को मतलब अलाउ कर दिया था। और इसको सुन करके अल्टीमेटली जो हमारे गुरदीत सिंह थे ये बड़े एंथुजियास्टिक हो गए। उन्होंने क्या किया, सिंगापुर से मतलब सिंगापुर से कुछ लोगों को बिठा करके अल्टीमेटली कोमागाता मारू एक शिप को किराए पर लिया, जापान की शिप थी, और यहाँ से लेकर के फिर अल्टीमेटली ये चले गए। जाएंगे कैसे? सिंगापुर से इन्हें जाना है, तो इन्होंने क्या किया था, सिंगापुर, सिंगापुर से फिर मलाया, मलाया से फिर चाइना, चाइना से फिर जापान, और जापान से होते हुए फिर कनाडा पर आ गए। दिख रहा है ना सबको किस तरीके से जा रहे हैं? This is Pacific, Pacific Ocean. तो ऐसे अल्टीमेटली ये लोग पहुंच गए थे कनाडा। ऑब्वियस सी बात है इनको जाने मतलब, अ, एंट्री नहीं दी गई थी। एंट्री जब नहीं दी जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है लोग जो होता है वो थोड़े से भड़क जाएंगे। लेकिन खैर अल्टीमेटली इनको वापस इंडिया बुला लिया गया। आ जाओ भाई इंडिया। इंडिया में अल्टीमेटली कलकत्ता में ये लोग पहुँचे, कलकत्ता में, ठीक है। और जब ये कलकत्ता में पहुँचे थे तो यहाँ पर ब्रिटिशर पहले से ही खड़े थे। और ब्रिटिशर को, अच्छा ब्रिटिशर खड़े क्यों थे? क्योंकि इनको पहले से एक इन्फॉर्मेशन मिल गई थी कि यहाँ पर कुछ लोग, कुछ रिवॉल्यूशनरी लोग हैं जो इसमें बैठे हुए हैं, और इन्होंने यहाँ पर जो शिप में बैठे हुए लोग हैं जो बेसिकली क्रू मेंबर थे उन लोगों को पोलराइज कर दिया है against the Indian independence struggle. तो अब इनको एक डर था कि यार कहीं आ करके ये लोग कोई हमारे लिए बखेड़ा ना खड़ा कर दे, क्योंकि उस समय चल रहा था वर्ल्ड वॉर वन, और कोई मैटर ना क्रिएट हो जाए। तो इस कारण से अब ये लोग जाते हैं। तो अब जब शिप में जो लोग आते हैं, शिप में ऑब्वियस सी बात है सब लोग तो रिवॉल्यूशनरी होंगे नहीं, लेकिन ब्रिटिशर ने ट्रीटमेंट ऐसा किया कि यहाँ पर लोग जो है वो गुस्सा हो गया और लोग जो है, लोगों की इनकी मतलब जो कोमागाटो मारू के लोग हैं और ब्रिटिशर हैं, इन दोनों के बीच में यहाँ पर एक हाथापाई हो गई, इंसिडेंट हो गया और अल्टीमेटली इन सब लोगों को अरेस्ट कर लिया गया। और ये थी पूरी की पूरी कोमागाटा मारू इंसिडेंट, ठीक है। तो आप लोग केवल ये जानते हैं कि वापस लाया गया, ये हुआ वो हुआ, बट मेन इंसिडेंट ये था कि दोनों के बीच में यहाँ पर एक छोटी सी वॉर हो गई थी, छोटा सा एक लड़ाई हुआ था, ठीक है। तो ये थी कोमागातो मारू, ठीक है। तोशा मारू के बारे में देख लीजिए, हुआ क्या था कि जो गदर पार्टी के लोग थे, इन लोगों ने ये कहा चलो इंडिया चलते हैं, वहाँ पर अटैक किया जाएगा, सारी एक्टिविटीज़ अब वहीं से किया जाएगा। तो इन लोगों ने क्या है, तोशा मारू एक शिप वापस से किराए पे ली और अल्टीमेटली ये लोग जब जा रहे थे तो जाने में यहाँ पर हमारे स्वामी श्रद्धानंद थे। स्वामी श्रद्धानंद कौन है? स्वामी श्रद्धानंद याद करिए, this is आर्य समाजी। तो आर्य समाजिस्ट थे ये। और इन्होंने क्या किया था कि जो तोशा मारू शिप में ही जो लोग बैठे थे उसमें उनको इन लोगों ने जो है पोलराइज करना शुरू कर दिया। और यहाँ पर सॉरी not Shraddhanand, इन्होंने इसमें थे भाई परमानंद। तो this is भाई परमानंद। भाई परमानंद, अगर आप जाएंगे कभी दिल्ली मुखर्जी नगर तो वहाँ पर भाई परमानंद कॉलोनी वगैरह है। तो भाई परमानंद ने क्या किया था कि पोलराइजेशन कर दिया था। पोलराइजेशन का मतलब लोगों को इतना ज़्यादा इंथुजियास्ट कर दिया कि लोग जो होता है वहीं पर झंडा गाड़ दिए कि हम तो अब सीधे इंडिया को आज़ाद करा करके ही रहेंगे। और उसमें दो लोगों का नाम आता है, एक है डुंडे, डुंडे खान और चिश्ती खान। तो इन लोगों को बेसिकली जो होता है पोलराइज कर दिया था और इन लोगों ने झंडा वगैरह फैला दिया था, यहीं पर फहरा दिया गया था कि अब इंडिया हमारा आज़ाद है, इंडिया को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। तीसरा है सिल्क पेपर। सिल्क पेपर खैर उतना ज़्यादा कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं, ये एक्चुअल में इंडिया का मूवमेंट ही नहीं है, तुर्किस्तान और अफगानिस्तान का हिजरत मूवमेंट है। This is Hijrat movement. यहाँ पर हुआ क्या था कि बीच में एक सिल्क पेपर पर इंफॉर्मेशन जो है वो भेजी गई थी इन मौलवी के द्वारा और अल्टीमेटली उसे ब्रिटिशर ने इंटरसेप्ट कर लिया था और इस तरीके से पूरा इंसिडेंट हो गया था। क्लियर हुआ क्या चीज़ है? तो ये थी पूरी की पूरी रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट के बारे में। एक बार क्विकली हम लोग जरा देख लेते हैं कि क्या क्या मूवमेंट हुआ है। तो देखिए दिल्ली में हम लोगों ने बात किया, जैसे दिल्ली दरबार हुआ है, नया कैपिटल दिल्ली बना दिया गया था, ब्रिटिश किंग जॉर्ज फाइव आए थे, हार्डिंग बॉम्ब केस हुआ था, अरुंडाले कमेटी। अच्छा अरुंडाले कमेटी क्या है? अरुंडाले कमेटी यही है आपकी, this is 1905 Bengal का जब डिवीज़न किया गया था तो वापस से रीइस्टैब्लिश करने के लिए कमेटी बनाई गई थी, अरुंडाले कमेटी, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा पंजाब में अगर बात किया जाए तो लाला हरदयाल थे, गदर पार्टी थी, लाला लाजपत राय, अजीत सिंह, जतिन मोहन, सूफी अम्बा प्रसाद, ठीक है। तो इन लोगों ने बेसिकली अंजुमे मोहब्बाने एक ग्रुप बना करके रखा हुआ था। बंगाल में अगर देखा जाए तो हार्डिंग बॉम्ब केस हुआ था, रास बिहारी बोस थे, भद्र लोक समिति बनाई गई थी, अनुशीलन समिति बनाई गई थी, मुजफ्फरपुर बॉम्ब केस किया गया था, याद है ना।
बिहार वाला। फिर अलीपुर कंस्पिरेसी की गई थी जिसमें हमारे अरविंदो घोष पकड़े गए थे। हावड़ा कंस्पिरेसी हुई थी, बर्रा डकैती हुई थी जिसमें पुलिन बिहारी दास थे। फिर महाराष्ट्र में अगर देखा जाए तो व्यायाम मंडल था, दामोदर और बालकृष्ण चापेकर जिन्होंने रेंड और एमहर्स्ट की मर्डर कर दिया था। फिर आपके अभिनव भारत मित्र मेला, ठीक है, तो ये हो गया आपका। बाकी इधर तो खैर हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया है, सो don't worry, ठीक है। अनुशीलन समिति के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया है। तो देखिए अनुशीलन समिति के फोर पॉइंट एजेंडा थे और वो थी hatred in educated class against the British. लोग जो एजुकेटेड लोग हैं उनको ब्रिटिश के ब्रिटिश के खिलाफ बेसिकली भड़काना, उनके मन में जो होता है हेट्रेड फैलाना। बायोग्राफी ऑन the drama और मार्टर्स, जो भी मर गए हैं, जो शहीद हो गए हैं, उनको उनके ऊपर में बायोग्राफी और ड्रामा निकाल करके लोगों को और ज़्यादा स्वराजिस्ट बनाना। रिक्रूट न्यू यंगस्टर्स, हड़ताल और डाइवर्ट करना ब्रिटिशर को ताकि ये लोग शूटिंग और बॉम्ब मेकिंग इन सब चीज़ों पर ध्यान दे सकें। और बाकी डकैती के लिए जो होता है वॉलंटियर वगैरह जुगाड़ना। बाकी दो इनके मेन काम थे कि अब मर्डर करना है और ब्लड अगेंस्ट ब्लड, ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, ठीक है। इसमें क्या थी, सिस्टर निवेदिता एकमात्र वुमेन मेंबर थी, बाकी बाद में तो खैर लोग जुड़ ही गए थे। बाकी मुजफ्फरपुर बॉम्ब कंस्पिरेसी, अलीपुर, ये लोगों के बारे में हम लोगों ने देख रखा है। रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ आउटसाइड इंडिया जो चल रही थी वो थी आपकी इंडिया हाउस में, देख लिया हम लोगों ने श्यामजी कृष्ण जी वर्मा के बारे में, बरकतुल्ला, द्वारकानाथ, तारकनाथ, गदर पार्टी के बारे में देख लिया गया है, बर्लिन कमेटी के बारे में देख लिया गया है। फिर बाकी राजेंद्र, ये हमारे क्या है, अफगानिस्तान वाला केस है, तो this is Afghanistan, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली बना दिया गया था सरकार, ठीक है, government of India, provisional government. Bhikaji Cama के बारे में देख लिया गया है, कोमागाता मारू प्रकरण हम लोगों ने देख लिया है, शोर कमेटी बनाई गई थी बाद में, तोशा मारू इंसिडेंट देख लिए हैं और सिल्क पेपर भी आप लोग देख लिए हैं। तो ये थी बेसिकली आज की पूरी डिस्कशन जिसमें हम लोगों ने डिटेल्ड डिस्कशन किया अबाउट the revolutionary activities, ठीक है। बाकी इस पीडीएफ को आप लोग ज़रा देख लीजिएगा, रीड कर लीजिएगा, and whatever we have discussed this has been written here. और पीडीएफ को एक्सेस करने के लिए you have to take membership. आप यूट्यूब की मेंबरशिप ले सकते हैं ज्वाइन बटन को क्लिक करके, वहाँ पर आप gs की मेंबरशिप ले करके gs के जो मटेरियल्स वगैरह हैं उनको एक्सेस कर सकते हैं। बाकी कोई डाउट रहेगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल और टेलीग्राम चैनल की लिंक दी गई है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं और अपने डाउट को पूछ सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and thank you so much.